पाकिस्तान के नए विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो जरदारी ने संयुक्त राष्ट्र में एक बार फिर कश्मीर मुद्दा उठाते हुए भारत पर निशाना साधा। बिलावल ने गुरुवार को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में संघर्ष और खाद्य सुरक्षा विषय पर ओपन डिबेट में हिस्सा लेते हुए कहा कि संयुक्त राष्ट्र की स्थापना इसी मंशा के साथ की गई थी कि वह समस्याओं का हल निकाले, युद्ध समाप्त करे, शांति बनाए रखें, भूख, गरीबी और हताशा से जंग लड़े। अपनी इस डिबेट के दौरान बिलावल ने जम्मू कश्मीर का विशेष दर्जा खत्म करने की आलोचना करते हुए इसे संयुक्त राष्ट्र प्रस्तावना का उल्लंघन बताया। उन्होंने भारत में कश्मीरी लोगों के उत्पीड़न और उन पर अत्याचार का आरोप लगाते हुए उसकी भी आलोचना की। बिलावल ने आगे यह भी कहा कि 5 अगस्त 2019 के भारत सरकार के फैसले और कश्मीर को लेकर परिसीमन आयोग के सिफारिशों जैसे कदम सिर्फ कश्मीर के लोगों पर ही नहीं बल्कि संयुक्त राष्ट्र, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, उसकी प्रस्तावना और चौथे जिनेवा कन्वेंशन पर भी हमला है। पाकिस्तानी विदेश मंत्री ने यह भी कहा है कि कश्मीर के मुस्लिम बहुसंख्यकों को उनकी ज़मीनों और घरों में अल्पसंख्यक बनाया जा रहा है। इससे कश्मीर के युवाओं के सामने यह सवाल खड़ा हो जाता है कि इस संघर्ष को कौन सुलझाएगा और जिस शांति का उसने वादा किया था उसे कौन बहाल करेगा। लेकिन इन सब के बीच संयुक्त राष्ट्र हाथ पर हाथ रखकर बैठा है। ऐसी ही तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए punjabkesari.com के साथ।